ham_log_vidyarthi_hain इस सेंटेंस की English जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करते हैं। ऐसे सेंटेंस में पहले सब्जेक्ट लिखते हैं और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है हम लोग। तो हम लोग को English में वी कहते हैं, तो पहले वी लिखेंगे, उसके बाद हैं की English लिखेंगे इज, एम, आर में से कोई एक। तो जब सब्जेक्ट वी रहता है तो उसके साथ आर लगता है, तो वी के बाद आर लिखेंगे। उसके बाद हम लिखेंगे विद्यार्थी की English students, we are students. हम लोग विद्यार्थी हैं, इस सेंटेंस की English होती है we are students, we are students. यदि हम लोग की जगह सब्जेक्ट आप लोग हो, होता, जैसे कि आप लोग विद्यार्थी हैं, तो यहाँ पे आप लोग की English यू हो जाता, जैसे कि यू आर स्टूडेंट्स, आप लोग विद्यार्थी हैं या तुम लोग विद्यार्थी हो, इस सेंटेंस की English होती है you are students, you are students. इसी तरह यदि यही सेंटेंस निगेटिव होता, जैसे कि हम लोग विद्यार्थी नहीं हैं, तब इसकी English होती we are not students. Are के बाद नॉट लगाएंगे यदि सेंटेंस निगेटिव हो तो। हम लोग विद्यार्थी नहीं हैं, वी आर नॉट स्टूडेंट्स. और यदि यही सेंटेंस इंट्रोगेटिव हो जाता है, जो कि क्या से शुरू होता है, जैसे कि क्या हम लोग विद्यार्थी हैं, तो जब सेंटेंस क्या से शुरू होता है तो क्या की मीनिंग नहीं लिखते हैं, पहले आर लिखेंगे, are we students, are we students. और यदि सेंटेंस क्या से शुरू होने वाला इंट्रोगेटिव और निगेटिव दोनों हो तो उसे हम English में कैसे लिखेंगे, जैसे कि क्या हम लोग विद्यार्थी नहीं हैं, इसकी English होती है are we not students, are we not students. ऐसे और भी हिंदी सेंटेंसेस का English translation वीडियो देखने के लिए इस चैनल की playlist में जाएं। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ।